इसमें क्या है? खाना? खाना? दो दिन से कुछ खाये नहीं, देदे बेटा. मेरे दाजाजी ने एक साल से कुछ नहीं खाया है. एक साल से? एक आइडिया दू? आप पंडद बन जो. लोग आपको खाना भी खिलाएंगे और दक्षिना भी देंगे. पर आपको भीग नहीं मांगने पड़ेगे. आइडिया नहीं, खाना चाहिए, खाना. वैसे इधर कोई दूसरा मंदिर है? मंदिर उधर है, और मस्चित उधर. लेकिन मंदर तो बंद है. भगवान के नाम पे देदे कुछ. भगवान के नाम पे देदे. भगवान के नाम पे देदे कुछ. आप पंडित जी हो ना? नहीं बेटा, मैं पंडित नहीं हूँ. लगता है आप खलत जगह आ गया हो. यह गलट जगह है? नहीं, जगह है तो सही है. आप गलती से आँ गया हो. बंदिर अगली वाली गली में है. यह क्या है फिर? यह मस्जिद है, अल्ला का दर्बार है. यहाँ क्या होता है? जैसे मंदिर में आप भगवान की पूजा करते हो. वैसे ही मंचिद में अल्ला की इभादत करते हैं. आप कौन हो? मैं यहां का मौलवी हूँ. मौलवी मतलब? जैसे मंदिर में पंडित होते हैं, वैसे मस्जिद में मौलवी होते हैं. तो आप दोनों से मौ? मतलब एक तरीके से कह सकते हैं. आज मेरे दादाजी की बरसी है, आप प्लीज ये खाना का लीजी मैं क्यो? क्योंकि आप मस्जिद के पंड़ेत हो ना नहीं बेटा, ये खाना मेरे लिए नहीं है पता है, ये खाना दादाजी के लिए आप ये खाना इधर खाओगे, उन्हें वाप बटर चिकन मिलेगा उन्होंने एक साल से कुछनी खाया, आप प्लीज ये खाना खालीजे पेटा, तुम मंदिर क्यों नहीं चले जाते? मैं गया था, मैंने बॉट ढूंडा, मैं कोई भी नहीं था पेटा, जो काम पंडित कर सकता है, वो मौलवी नहीं कर सकता अभी आप इने तो कहा, कि आप दोनों सेम हो खाना ही तो खाना है, इसमें लड्डू भी है अरे, आप आस समझ क्यों नहीं रहे हो पंडित और मौलवी सेम होके भी अलग हैं आप अल्ला के नाम पे खा सकते हैं? फर्ज करो मैंने खा लिया, फिर भी तुम्हारे दादाजी को नहीं मिला तो आप क्या पंडित जी से काम पावर्फुल हो? तुम्हारा काम मंदिर में ही हो सकता, यहां नहीं क्यों? मंदर और मस्जित में क्या फर्क है? तुम किस भगवान को मानते हो? शेव जी तो शेव जी की पूजा करने के लिए हनुमान मंदिर जाते हो क्या? नहीं न, यही फर्क भगवान और अल्ला हमें है लेकिन मम्मी कैती है कि सारे भगवान सेम है वैसे अल्ला कितने है अल्ला कितने है? ऐल्लाः तो इक भी है, बैटा? तो आप इन्य शौर, कैसो तो बागमान और अल्लाः सीमी है जैसे मेरा नाम रशृृल है मअम्यो मेरा को टिक भॉलाती है पापा मेरा को रॉकी बुलाती है मरे दोख मेरे गृषिक मेरा को राहू बॉलाती है अल्ला से मज्जित में ही मिलते हैं नहीं अल्ला तो सारे जहान में मिलते हैं इस सड़क पे हां मौल में हां सबजी बजार में हां मंदिर में भी हां भाया तो फिर मज्जित में भवान क्यों नहीं मल सकते हैं वैसे अगर मैं अल्लाँ से कुछ मांगना चाहू, क्या वो मेरी बाद सुनेंगे? बिल्कुल, बिल्कुल सुनेंगे. तो अगर अल्लाँ मेरी बाद सुनने को तैयार है, तो आप क्यो ने सुन रहे हैं? बिश्वर अल्लाँ तेरो नाँ कौन सा लड्डू है? मेरे दाल्डर जी वियां में लड्डू से इश्वरू करते हैं सब को संबते हैं